आपको थोड़ी सी मुश्किल होगी बड़ दिर अगर आपको लास्ट वाली जो प्रिविस सीम सी अगर वो आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आ चुकी है तो फिर इस सीम में आपको जो है वसलाई लगाने में मुश्किल नहीं होगी आपने इसमें करना क्या है सबसे पहले आपने दोनों कप्रों पे सीम अलावन्स का निशान लगा लेना है ठीक है विद धर हैल्प ऑफ सिंपल स्केल आपने इसको स्ट्रेट मार्जन देना है दोनों फैब्रिक पे दोनों पे आपने मार्जन दे दिया अब आपने एक कपड़े के जो सीम अलावन्स है उसको आपने ऐसे फोल्ज करके इसको आपने आइरंड कर लेना यह देखें इसको मैंने आइरंड कर लिया ठीक है अब आपने इसको जो दूसरा वाला फैब्रिक है उसके सेम अलावन्स के ऊपर आपने इसको रखना है यानि इसका जो कॉर्णर है वो सेम अलावन्स के जो लाईने वहां के इसके ऊपर रखना है ठीक है आपने इसको एक दूसरे के पर ऐसे प्लेस कर दिया अब हम इस पर Top stitch क्या होता है Top stitch is the same which created very close to the fabric edge यह जो फैब्रिक का प्रफपी और बल्ल इसके एज पर जो हम हमस्तिक करते हैं तो इसको कहते है Top stitch यह जो जो खब दूझ झाल में उप लॉग जो जो चौ झाल यह जो जो खित रह एंग दूब में वास्टी है और यह जो जो है जो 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 तो खित रहते है लुक्ष्च टूप ले ले खिए यह हमारा लेप्सीन होगा, I hope कि आपको क्लास समझ में आएगी होगी, यह बेसिक्स है, इसके आगे जैसे जैसे हम भरते रहेंगे, वैसे वैसे एडवांस हमारा टॉपिक्स आते रहेंगे, तो प्लीज कोई भी क्लास में समत कीजिएगा, कोई भी टॉपिक में समत क्योंकि जैसे जैसा प्रैक्टिस करते होगे, आपके काम में नीटनेस आती रहेगी, मिलते हैं नियू क्लास में, नियू मॉप्स के साथ, नियू लेक्टर के साथ, तब तब आप प्रैक्टिस कीजिए, अगेन I am telling you, don't skip any class, don't skip any step, it's very important to you, thank you so much. झाल